हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे ऐसे liquid fertilizer के बारे में जो कि हमारे प्लांट्स के लिए बहुत ही अच्छा होता है और उसे हमें तैयार करने की कोई ज़रूरत नहीं होता है। हमारे डेली किचन में वो liquid fertilizer निकलता है, मगर हम उसे वेस्ट कर देते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो वीडियो के नीचे सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें। फ्रेंड्स, प्लांट्स की अच्छी ग्रोथ के लिए जितना ज़रूरी पानी होता है, सनलाइट होता है, उतना ही ज़रूरी फर्टिलाइज़र होता है। बिना फर्टिलाइज़र के भी प्लांट ग्रो कर सकते हैं, मगर हम पॉट में मतलब प्लांट्स को पॉट में लगाते हैं तो उनकी मिट्टी में कोई बदलाव नहीं होता है, तो उसलिए हमें उनको समय समय पे मतलब फर्टिलाइज़र देना पड़ता है। उनकी अच्छी ग्रोथ के लिए, उनको हेल्दी रखने के लिए बीच-बीच में हमें फर्टिलाइज़र देना पड़ता है। तो फ्रेंड्स, वो liquid fertilizer जो है dal chawal ka pani है, जिसे कि हम मतलब हमारे यहाँ डेली जो है दाल राइस तो बनता ही है सबके यहाँ, तो इसका पानी हम क्या करते हैं, डेली वेस्ट कर देते हैं। अगर आप gardening करते हैं तो इसका पानी वेस्ट ना करें। मैं तो कभी नहीं करती हूँ, जितने भी प्लांट हैं मैं मतलब अपने प्लांट को इसका पानी देती रहती हूँ बीच-बीच में। सारे प्लांट में जैसे 10 दिन के गैप में, 15 दिन के गैप में dal chawal ka pani आप दे सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है हमारे प्लांट के लिए। तो आप इसके पानी को जितनी बार, 2 बार 3 बार हम चावल को जो है अच्छे से पानी में धुलते हैं तो उसके पानी को कहीं आप मतलब छान लीजिए अच्छे से, फिर उसको जो है प्लांट में आप दे सकते हैं। तो इसे के कई सारे फ़ायदे होते हैं। दाल और चावल जितना हमें अच्छा लगता है उतना ही जो है प्लांट्स को भी अच्छा लगता है। इसमें भरपूर मात्रा में प्रोटीन, फाइबर, विटामिन्स, कई टाइप्स के विटामिन्स होते हैं। इसके पानी में जो है स्टार्च के साथ कई ज़रूरी विटामिन और मिनरल्स होते हैं जो हमारे प्लांट को हेल्दी बनाने में, उनको अच्छे से ग्रो करने में बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं। तो आप इसके पानी को कभी नहीं वेस्ट करें, आप अपने प्लांट में डालिए, हमारा प्लांट जो है बहुत ही अच्छे से ग्रो करेगा, क्योंकि इसके बहुत ही सारे फ़ायदे होते हैं। चावल के पानी के तो और भी ज़्यादा फ़ायदे होते हैं। चावल के पानी में जो है कई तरीके के विटामिन्स होते हैं। यह सभी तत्व जो है हमारे पेड़ पौधों को हरा बनाने के साथ साथ उसमें जो है कीड़े मकोड़े नहीं लगने देते हैं, उससे भी हमारे प्लांट को इसका पानी बचाता है। तो आप चावल के पानी में जो है भरपूर मात्रा में protein, fibre, amino acid, calcium, phosphorus, iron, potassium सब कुछ होता है जो कि एक हमारे प्लांट के लिए ज़रूरत होता है अच्छी ग्रोथ के लिए। तो आप इसके पानी को कभी नहीं वेस्ट करिए, मतलब अपने प्लांट में इसको दीजिए। फ्रेंड्स, मैं तो कभी कोई भी बाहर से कोई liquid fertilizer नहीं लाती हूँ, अपने घर का ही किचन वेस्ट यूज करती हूँ, kitchen waste liquid water भी यूज करती हूँ। तो आप भी इस तरीके से अपने गार्डन में इसका पानी यूज कर सकते हैं। किसी भी टाइप का सब्जी आप धुलते हो, दाल धुलते हो, चावल धुलते हो, कोई भी चीज़ सोक करते हो, कोई किसी भी टाइप का दाल मतलब छोले वोले, तो राजमा इस टाइप का, तो आप उसके पानी को वेस्ट ना करिए। उसके पानी को ड्रेन करके अच्छे से उसमें रेशियो में पानी मिला लीजिए या डायरेक्ट भी दे देंगे तो उससे हमारे प्लांट को कोई नुकसान नहीं होता है।
kitchen waste जो liquid fertilizer होते हैं उनको हमें स्पेशली तैयार नहीं करना होता है क्योंकि वो हमारे डेली किचन में निकलते रहते हैं। कुछ फर्टिलाइज़र होते हैं जो कि हमें स्पेशली प्लांट्स के लिए मतलब बनाना पड़ता है, जैसे tea leaf fertilizer, banana peel, onion peel, इस टाइप के फर्टिलाइज़र जो है कि स्पेशली हमें बनाना पड़ता है। मगर ये kitchen waste वाटर जो होता है डेली निकलता है, तो आप इसको अपने प्लांट में यूज़ करिए फ्रेंड्स। यकीन मानिए ये हमारे प्लांट के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं। तो फ्रेंड्स आज का वीडियो कैसा लगा? आई होप अच्छा लगा। अगर अच्छा लगा तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।